दोस्तो नमस्कार, स्वागत है आप सबी का आपके अपने यूट्यूब परिवार में और मैं दीन दियल रमावत, एक बार फिर से आप सबी का हमारे चैनल डीडी रमावत में हारदिक स्वागत करता हूं सातियों आज की हमारी ये वीडियो उन सभी भाईयों के लिए खास होने वाली है जो भाई अपने घर पे कुत्ता लाने की सोच रहे हैं यानि डोग पालने की सोच रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही खास रहेगी सातियों हम हमारे चैनल के Dog'D सेक्सन में हर वीडियो में dog'D से जुड़ी हुई, कुटों से जुड़ी हुई कोई ना कोई जानकारी, किसी ना किसी समश्या के समाधान, किसी ना किसी बिमारी के ईلाज, रकराओ, कारण, लक्षन और घरेलू जो उपाए है वो कई ऐसे घरेलू नुसके जो विरल है आपको कहीं नहीं मिलेंगे वो सब नुसके हम आप तक लेके आते हैं तो साथ यह उसी परकार से आज मैं घर पे कुट्टों को क्यों हम रखेंगे क्यों हम पालेंगे कौन सी नसल हमें लानी चाहिए हम किस फाइदे के लिए किस परकार का कुट्टा हमें रखना चाहिए कौन सा कुट्टा जो है वो अमारे लिए कोश्टली रहेगा कौन सा अमारे लिए चीप रहेगा ये सबी बाते मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ तो आईए सातियों वीडियो सुरू करते हैं सातियों हमारे इंडिया में कई परकार की डोग कई नसल की डोग परसलन में हैं, घरों में हम रखते हैं लेकिन आप अगर डोग लाना चाह रहे हैं तो आपको पहले ये सोचना होगा कि आप डोग किस प्रपस से ला रहे हैं इसमें कई परकार के कारण आपके मन में हो सकते हैं कि मैं इस वज़े से डोग ला रहा हूँ जिसमें से अधिकतर लोगों के होता है कि हमारा सोख है यानि जो सोक की वज़े से डोग ला रहे हैं कई लोग सोचता है हम घर की रखवाली के लिए ला रहे हैं कई लोग अपने फार्म या फार्माउस की रखवाली के लिए डोग लाते हैं और कईयों के बच्चे हैं वो जिद करते हैं कि पापा डोग लाओ तो उसकी वज़े से वो डोग कुत्ते गर पे लाते हैं तो इस प्रकार से कई कारण कुत्तों के लिए हो सकते हैं लेकिन कुत्ते इंसान की जिंदगी में कई प्रकार के फाइदे भी करते हैं जिस मेंसे सबसे जो बड़ा फाइदा मैंने जो देखा है वो ये देखा है कि जो लोग depression में रहते हैं, दबाव में रहते हैं, टेंसर में रहते हैं, उनके लिए डोग बहुत ही अच्छे रहते हैं तो साथियों डोग पालने के फाइदे भी कई है, कई नुक्षान हैं जो हम अलग-अलग वीडियो में आपको बताते रहेंगे अगर डोग के बारे में हमें संपून जानकारी रही उसकी नसल के बारे में, उसके खानपान के बारे में, उसकी डिवर्मिंग के बारे में, उसकी vaccination यानि टिका करन के बारे में तो हमारे घर पे जो हम डुग रखेंगे, वो हमारे लिए फायदे मंद भी होगा, और हम आसानी से उसको रख सकते हैं, कोई भी प्रकार की ऐस उधा नहीं होगी, साथ योँ डुग की कई नसले हैं, जो हम आसानी से पर्चेज कर सकते हैं, हमारी इंडिया के हर कोने में, वो ह German Safford जर्मन साफर्ड बहुत ही वफादार और तेज कुत्ता होता है और उसको अगर ट्रेंड किया जाए तो इससे अच्छा कुत्ता कोई हो ही नहीं सकता जो हमारे लिए पूरे के पूरे काम करता हो साथ यो डोग जो होते हैं वो हम उनसे तीन परकार के फाइदे ले सकते है या तीन परकार के उनकी प्रवर्ती होती है पहली जो प्रवर्ती में मानता हूँ वो है अग्रेसिव यानि हमारा जो डोग है वो अग्रेसिव होना चाहिए दूसरी जो केटेगरी है वो है प्रोटेक्टिव साथ यो अग्रेसिव अगर है और वो ज़्यादा अग्रेसिव है हर जगे ही आकरमक रहता है तो वह बी काम का नहीं है यानि दोग को आघर हमने जर्मन सेफर्ड को ट्रेंड कर दिया परिवार के साथ रहरा है तो वास्तिवी ग्रूप से बहुत ही अच्छा फ्रेंडली डोग है यानि हम जर्मन सेपर्ड आराम से अपने गर पे ला सकते हैं दूसरा साथियों गर की रखवाली के लिए यानि जो गार्ड डोग है वो पहला तो जर्मन सेपर्ड हो गया दूसरा जो है वो है ग्रेट डेन साथियों ग्रेट डेन जो डोग होता है उसमें बुद्धी मानी डोग के लक्षण बहुत ज़्यादा होता है यानि इसे बुद्धी मानी कुट्ता भी कहते हैं यानि उसकी समझ जो है वो बहुत ही अच्छी होती है उसे अगर अच्छी तरह से ट्रेंड किया जाए तो वो हमारे लिए अखबार भी ला सकता है तो हमारे लिए कोई भी परकार के काम जो है वो एजिली कर सकता है और बहुत ही अग्रेसिव, प्रोटेक्टिव और फ्रेंडल टाइप का है और यह जो नसल है वो ज़्यादा अग्रेसिव भी नहीं है कि जो खुद मालिक को यह नुपसान पहुचा सके तो यह नसल जो है वो भी बहुत अच्छी है बस इसे इतना यह थोड़ा गुमाना फिराना पड़ता है वोकिंग बहुत ज़्यादा जरूरी है तो वेशे तो साथियों कोई भी डोग आप लाएं वोकिंग के बगेर वो एक्टिव रहेगा इनुग और वोकिंग कमपलसरी है जिसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया है वो भी आपके सामने पस्तूत करेंगे इसके अलावा साथियों जो गाड डोग में जो सबसे बेस्ट माना जाता है वो है बॉक्सर बॉक्सर भी एकदम से एक्टिव रहने वाला है और श्पोर्टी टाइप डोग है यानि उसे गुमाना फिराना और श्पोर्ट्स उसको बहुत ज़्यादा पसंद है तो साथियों ये जो तीनो नसले मैंने आपको बताई है जर्मन सेपर्ट, ग्रेट डेन और बॉक्सर ये गाड डोग के लिए बहुत ही ज़्यादा उप्योक्त है अगर आप घर की रखवाली के लिए लाना चाह रहे हैं और इन तीनो नसलों में से आप इनको ट्रेंड कर दिया तो घर की रखवाली के लिए इन से बेस्ट कोई नसल नहीं है इसके अलावा साथियों अगर आपके पास फार्माउस है और आप डोग को फार्माउस पर रखना चाह रहे है तो उसके लिए भी दो नसलें जो है वह बहुत ही शांदार है जिन में से पहली और प्रमुग नसल है वो है डोबर्मैन साथि योड़र्मैन जो नसल है वो आकरम में कियना फूली अग्रेसिव नसल है और दूसरी है रोट विलर तो जो रोटविलर और जो डोबरमेन है ये दोनों नसले बहुत ही ज़्यादा अग्रेशिव नसले है और जीनों ने पहली बार डोग खरिदने की सोची है वो आप इन डोग को परचेज ना करें क्योंकि इनके लिए एकदम से प्रसिक्षित मालिक की भी जरुत पड़ती है इनको अलग से समय देना पड़ता है डोग की ट्रेनिंग देनी पड़ती है और इनको हमेशा अपने साथ रखने के लिए भी बहुत ज़्यादा सातिर रहना पड़ता है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा आक्रामक कसम की नसले हैं तो सातियों ये आप विसेश जान रखें अगर आप ये दोनों नसले ला रहे हैं तो फार्म के लिए बहुत ही ज़्यादा आची रहेगी लेकिन इनका हमें विसेश सावदानी से अच्छी तरह से इनको ट्रेंड करके और अगर अच्छी तरह से ट्रेंड और फ्रेंडली अगर बना लिया गया अगर इन दोनों नस्लों को protective और friendly बना दिया गया तो इससे बैतर कोई भी नस्ल नहीं रहेगी सुरक्सा की दरश्टी से तो साथियों ये दोनों जो नसले हैं, वो हम फारमाउस में या अपने फारम पे रखवाली के लिए काम में ले सकते हैं. जो अपने घर पे friendly डोग रखना चाहते हैं बच्चों के लिए भी जो उप्युक्त डोग है वो डोग की नसल है लेवराडोर लेवराडोर बहुत ही आग्याकारी याग्याकारी सब्द जिसके साथ जुड़ता है वो है लेवराडोर अग्याकारी कुटा है और सस्ता भी है इसे घर पे रखना चीफ होता है सुरुवात में अगर कोई भी हम फीड से रेलेक बगएरा देते हैं उसके बाद उसे घर के खाने पे आसानी से डाला जा सकता है और गरेलू मेंबर की तरह लेवराडोर रहता है तो आप अगर गरेलू यूज के लिए यूँ हमें चाहिए सोक के लिए हमने घर पे कुटा चाहिए बच्चों के लिए मानलो साथ खेलने के लिए तो लेवराडोर बहुत ही अच्छी नसल है इसके अलावा सातियों पॉमेरियन जिसे सही नाम जिसका पॉमेरियन है उसे भी आप आराम से घर पे रख सकते हैं और वो भी एक बहुती अच्छी फ्रेंडली नसल है और छोटा सा कुटा होता है वो ज़्यादा बड़ा नहीं होता है तो कम जगे में और हम आसानी से उसको मेनेज कर सकता है बच्चों के लिए बहुती ज़्यादा फ्रेंडली होता है घर पे खेलने के लिए वो बहुती अच्छी मलब थोड़ी सी जगव में वो खेल कुट करके बहुती अच्छा एक्दम से एक्टिव रहता है और आग्याकारी भी है तो आप Comerian कुंता भी आराम से पाल सकते हैं ला सकते हैं तो सात्यों ये तो ही नसलें जो हम किस नसल को किस जगे हमें किस प्रकार से मेनेंज करना है वो मैंने आपको बताया है इसके अलावा भी इनकी जो अलग लग नसलकी पूरी पूरी जानकारी है उनके लिए हमने अलग से वीडियो तियार किया है वो भी आपके सामने प्रस्तत करेंगे इसके अलावा साथियों अगर आप डोग लाने की सोच रहे हैं तो डोग लाने से पहले उसके रख रखाओ उसकी डी वर्मिंग, उसके खान पान और उसके सबी प्रकार के जो जनरली रोग होते हैं उनके बारे में भी आप पूरी जानकारी रखें ताकि वो जानकारी आपके लिए बहुत ज्यादा फाइदे मंद होगी और बिना वेक्सिनेशन के तो गर पे डोग रखना बिलकुल भी सही नहीं है और कई वार हमारे लिए खतरनाग भी साबित हो सकता है और अगर हम डिवर्मिंग नहीं करेंगे तो गोग के लिए खुद के लिए खतरनाग साबित हो सकता है इसके अलावा साथ ही अगर आप दोग लाने की सोच रहें तो ये भी आप हमें से ध्यान रखें कि कोई ना कोई गर का सदश्य आपके घर में मुझूद रहना बहुत ज़्यदा जरूरी है क्योंकि डोग को अकेला रखना कत्रे से काली नहीं है सही नहीं रहता उसकी हेल्थ के लिए भी और जनरली भी सही नहीं रहता तो ये सभी बातें भी आपको ध्यान में रखनी है अगर आप डोग लाने की सोच रहे हैं जो भाई हमारे ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं या हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं उनसे मैं विशेश निवधन करना चाहूंगा कि हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर ले अगर आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगाए तो इसे लाइक जरूर करें और सभी दोस्तों के बीच में सेर करें क्योंकि ये वीडियो सभी के लिए यूसफूल है क्योंकि डोग लाने की इच्छा सभी के मन में रहती है तो आप डोग से संबंदिती जो जानकारी मैंने आपको दी है वो आप जानकारी उने दे और मुझे ये आसा भी है कि आप सभी लोगों को ये जानकारी बहुत अच्छी लगी हो तो सातियों डॉग से संबंदित संपोर्ण जानकारी के लिए आप सब्स्राइब कर ले और हम इसी प्रकार से इसी जानकारियां आपके लेके आते रहेंगे लेकिन डॉग लाने से पहले जो मैंने आपको तीनों व्यवार बताए हैं अग्रेसिव, प्रोटेक्टिव और फ्रेंडली उनका आप जरूर ध्यान रखें तो सातियों आज के लिए बस इतना ही अलग वीडियो में आपको अलग जानकारी के साथ फिर से मैं आपके सामने पस्तोत होँगा तो सातियों आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद